स्वागत है आपका अपने YouTube channel N K classes पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, कक्षा दसवीं विषय विज्ञान का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पेपर में कई बार आ चुका है। तो दोस्तों, इसका उत्तर मैं आपको सरल एवं सटीक शब्दों में बताऊंगा ताकि जब भी आप उत्तर पुस्तिका पर लिखें तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिल सके। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से मैं आपको बताऊँगा उसी तरह से आपको लिखना है, आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा। तो दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन देख लीजिए जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, avtal Darpan ke Mukhya focus की परिभाषा लिखिए, इसका उत्तर आपको लिखना है। तो दोस्तों, उत्तर स्टार्ट करने के पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप ए एन के क्लासेस पर नए हैं तो चैनल को दिल से सब्सक्राइब करें, एक प्यारा सा कमेंट कर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यह चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। चलिए दोस्तों, इसका उत्तर देख लीजिए। दोस्तों, सबसे पहले आपको उत्तर का हेडिंग डालना है और उत्तर का हेडिंग डालने के बाद यहाँ से देख लीजिएगा, लिखना है avtal Darpan ke Mukhya अक्ष के समांतर। जी हाँ दोस्तों, avtal Darpan ke Mukhya अक्ष के समांतर आने वाले आपतित प्रकाश किरणें दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर मिलती है उस बिंदु को avtal दर्पण का मुख्य फोकस कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस तरह से आपको लिखना है। दोस्तों, बहुत ही सरल है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन है, पेपर में निश्चित आएगा। तो इसको फिर से आप देख लीजिए दोस्तों, कोई भी क्वेश्चन रटा नहीं जाता, मन से पढ़िए, याद हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको लिखना है उत्तर का हेडिंग डाल के, फिर लिखना है avtal Darpan के मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली आपतित प्रकाश किरणें दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर मिलती है उस बिंदु को avtal दर्पण का मुख्य फोकस कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, मुख्य फोकस को कैपिटल एफ से भी दर्शाया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से आपको लग-, ए, लिखना है। वीडियो का कैसा लगा कमेंट में आप जरूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्दी मिलेंगे दोस्तों। अगर आप वीडियो को सस-, लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।